रिचार्ज प्लान्स महंगा होने के बाद भी अभी भी काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे हैं कि भाई अभी भी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि उन्हें क्या अपने नंबर को BSNL में पोर्ट करना चाहिए या फिर नहीं। देखिए, मैं दो ही बात उनको बोलना चाहूँगा कि यहाँ पे देखिए, अगर आपके वहाँ कोई कीपैड वाला फ़ोन है और आपको सिर्फ कॉलिंग करना होता है और आपके एरिया में ठीक ठाक नेटवर्क BSNL का मिल जाता है तो आप अपना नंबर BSNL में पोर्ट कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे अगर आपके पास कोई सेकेंडरी सिम कार्ड है जिसे आप चाहते हो कि भाई बस चालू रहे, हमको ना कॉल करना है ना यहाँ पे डेटा यूज़ करना है, तो आप BSNL में आ सकते हो। वैसे क्या है ना कि यहाँ पे BSNL में कुछ जगहों पे काफ़ी बढ़िया सर्विस मिल जाती है, जैसे जहाँ पे BSNL 4G है वहाँ पे तो आपको ठीक ठाक नेटवर्क मिल जाता है, बट यहाँ पे जो जियो एयरटेल यहाँ पे अनलिमिटेड 5G data offer करते हैं वो आपको BSNL के अंदर देखने के लिए नहीं मिलता है। तो इस वजह से यहाँ पे BSNL अभी भी थोड़ा ज़्यादा वीक है, अभी 4G है इनका, तो इसलिए जो 4G डेटा है वो भी यहाँ पे 4G जहाँ नेटवर्क मिल रहा है वहाँ तो ठीक ठाक चल रहा है, बट कुछ जो सर्कल्स हैं वहाँ पे आपको BSNL की कनेक्टिविटी उतना अच्छा नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए, आपको पता कैसे चलेगा कि आपके एरिया में BSNL का नेटवर्क कैसा आ रहा है। देखिए, एक वेबसाइट है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उस पर आप जैसे क्लिक करोगे ना तो आपके सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या है कि आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करके यहाँ पे कवरेज मैप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो उसके बाद आपसे थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल्स लिया जाएगा, फिर आपके एरिया में नेटवर्क कैसा है BSNL का वो यहाँ पे बता दिया जाएगा। अब देखिए, यहाँ पे 3G, 4G, 5G का कवरेज मैप आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब इसमें क्या है कि सिंपली आपको इंडिया तो सिलेक्टेड रखना है, उसके बाद कैरियर में आपको यहाँ पे BSNL mobile आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च here पे यहाँ पे आपको अपने एरिया का पिन कोड या फिर नाम डाल देना है। तो यहाँ पे हम लखनऊ में रहते हैं तो हम लखनऊ टाइप कर देते हैं। यहाँ पे देखिए आ गया ऐसा कुछ। तो उसके बाद आपको अपना लोकेशन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो हम लखनऊ यूपी में देखते हैं कि BSNL का नेटवर्क कैसा मिल रहा है। अब यहाँ पे हम सर्च करते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैप हमारे सामने आ चुका है। एंड यहाँ पे क्या है ना कि आप नीचे यहाँ पे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसा कलर यहाँ पे इंडिकेट किया जाएगा उस हिसाब से आपको पता चलेगा कि आपके एरिया में 2G 3G है या फिर कुछ नहीं है। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि अगर ब्लैक आउट हो जाता है तो उसका मतलब है कि भाई यहाँ पे आपके एरिया में BSNL की कनेक्टिविटी नहीं है। अब आप यहाँ पे देखो कुछ कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे ब्लैक डॉट दिखाया जा रहा है, तो वहाँ पे तो भाई BSNL का सर्विस नहीं है। बाकी जहाँ पे ब्लू दिखाया जा रहा है वहाँ पे 2G है। एंड यहाँ पे ग्रीन मेजरली आप देख सकते हो कि पूरे लखनऊ में यहाँ पे BSNL 3G की कनेक्टिविटी है, तो यहाँ पे मेजरली यहाँ पे 3G है। एंड जहाँ पे 5G है वहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे ऑरेंज डॉट यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहे हैं। तो ऐसा कुछ यहाँ पे सीन देखने के लिए मिल रहा है। तो अगर आप अपने एरिया का पिन कोड या फिर अपने एरिया का पूरा डिटेल डालोगे ना एड्रेस, तो उसके बाद आपको ऐसे पता चल जाएगा इस वेबसाइट से कि यहाँ पे आपके एरिया में BSNL की कनेक्टिविटी है या फिर नहीं है, और कनेक्टिविटी है तो कौन सा है, 2G, 3G या फिर 4G। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप अमेजॉन फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं ना तो आप भी मेरी तरह ऐसे सस्ते में प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। जैसे कि ये ईयरबड सिर्फ दो रुपए का आता है, लेकिन हमने सिर्फ बारह सौ रुपए में खरीदा था। तो ऐसे बहुत सारे डील्स एंड डिस्काउंट्स वाले ऑफर समय समय पे आते रहते हैं, जिसे हम अपने टेलीग्राम चैनल टेक्निको डील्स पर शेयर करते रहते हैं। तो अगर आपको भी ऐसे ऑफर्स के बारे में जानना हो तो टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो जाके आप अभी के अभी ज्वाइन कर लेना। अब मैं आपको पूरा प्रोसेस डिटेल में बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे BSNL के दो पॉपुलर प्लान्स के बारे में बता देता हूँ, जो यहाँ पे ज़्यादातर लोग यहाँ पे जब भी सिम पोर्ट करते हैं या फिर नया सिम कार्ड लेते हैं तो यही दो प्लान मार्केट में देखने के लिए मिल रहा है। सबसे पहला प्लान है एक सौ आठ रुपये का, जिसमें आपको अट्ठाईस दिनों के लिए एक G B per day data मिलेगा, अनलिमिटेड कॉलिंग मिल जाएगी। एंड ये एक पॉपुलर प्लान है, ज़्यादातर लोग यही वाला ले रहे हैं। एंड दूसरा जो प्लान है ये काफ़ी ज़्यादा मस्त प्लान है। इसमें क्या है कि दो सौ उनचास रुपये का प्लान है, आपको इसमें पैंतालीस दिनों की वैलिडिटी मिलती है, hundred S M S per day मिलेगा, दो G B data per day मिलेगा और यहाँ पे आपको अनलिमिटेड कॉलिंग का भी सपोर्ट देखने के लिए इस प्लान में मिल जाएगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर प्लान है, जो कि डेढ़ महीने वैलिडिटी के साथ ये वाला प्लान आता है, तो ये भी ज़्यादातर लोग ले रहे हैं। एंड यहाँ पे हमारे एरियाज में क्या है कि पचास रुपये में एक सिम कार्ड मिल रहा है जिसमें एक सौ आठ वाला प्लान मिल रहा है, और एक जो सिम कार्ड है वो सौ रुपये का दिया जा रहा है जिसमें यहाँ पे आपको दो सौ उनचास वाला बेनिफिट देखने के लिए मिल रहा है। तो कुछ ऐसा सीन यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। बाकी यहाँ पे पोर्ट वाला क्या ऑफर चल रहा है वो वीडियो का एंड तक मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। अब देखिए यहाँ पे अगर आपको sim port अपना कराना होगा ना, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या है कि आपको अपने नंबर में यहाँ पे UPC कोड निकालना होता है। अब UPC कोड निकालने के लिए आपको अपने नंबर में सबसे पहले एक मैसेज करना पड़ता है। अब वहाँ पे मैसेज में क्या है कि आपको वन नाइन डबल जीरो पे एक मैसेज भेजना होता है। मैसेज में लिखना होता है P O R T space mobile number and उसके बाद इस वाले मैसेज को आपको यहाँ पे भेज देना होता है उन्नीस डबल जीरो पे। लेकिन यहाँ पे आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे कि आपके नंबर में अगर ऑलरेडी कोई रिचार्ज प्लान है जो दो तीन चार महीने का है, तो आप भूल कर भी ये मैसेज मत करना अभी के समय में, क्योंकि क्या होगा ना कि वो जो प्लान आपका इस नंबर में अभी चल रहा है वो भाई यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, मतलब ये चीज़ BSNL में ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो इसी वजह से आप तब ना करना जब आपके नंबर में यहाँ पे दो तीन दिन एक हफ्ते की वैलिडिटी हो, तब जाके आप पोर्ट वाला मैसेज निकाल लो एंड उसके बाद आप अपना सिम कार्ड BSNL में पोर्ट कर सकते हैं। तो कुछ ऐसा यहाँ पे प्रोसेस रहता है। अब उसके बाद क्या है कि जब आपके नंबर पे यहाँ पे UPC कोड आ जाएगा तो उसके बाद आपको वो UPC कोड अपने आसपास के नज़दीकी यहाँ पे BSNL ऑफिस या फिर आपके आसपास ये जो अम्ब्रेला वाले भैया होते हैं ना, ये रोड साइड पे लगा के बैठते हैं, ऐसा कुछ सिम कार्ड ये बेचते हैं, तो वहाँ पे आपको लेके जाना है। उसके बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट भी लेके जाना है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि जो डॉक्यूमेंट आप वहाँ पे ले जाएंगे ना, उसमें मतलब जो डिटेल्स है जिसका वो डॉक्यूमेंट है उनको भी साथ में जाना पड़ेगा। यानी कि अगर आप अपना डॉक्यूमेंट लेके जा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका वहाँ पे फ़ोटो क्लिक किया जाता है एंड यहाँ पे थंब इंप्रेशन लिया जाता है। उसके बाद आपको जो sim port वाला रिक्वेस्ट है वो यहाँ पे डाल दिया जाता है एंड यहाँ पे तीन से चार दिनों के अंदर यहाँ पे आपका सिम कार्ड BSNL में PORT हो जाएगा। अब काफ़ी ज़्यादा लोगों का ये भी सवाल होता है कि भाई तीन चार दिन यहाँ पे टाइम जो लग रहा है उस बीच में क्या हमारा सिम कार्ड बंद रहेगा? नहीं, आपका सिम कार्ड बंद नहीं रहेगा, आपका जो पुराना सिम कार्ड है वो चालू रहेगा। जैसे आपका पुराना सिम कार्ड बंद होता है उसके बाद यहाँ पे आपका नया सिम कार्ड एक्टिव हो जाता है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि अगर आप किसी दूसरे स्टेट से है ना, तो वहाँ से अगर आप किसी दूसरे स्टेट में यहाँ पे सिम पोर्ट रिक्वेस्ट डालते हैं तो यहाँ पे यही जो समय है वो यहाँ पे सात से दस दिनों का भी हो जाता है, यानी कि सात से दस दिन भी लग जाते हैं यहाँ पे sim port कराने में। तो कुछ ऐसा यहाँ पे रहता है कि भाई अगर आप आउट स्टेशन कस्टमर हो तो आप अगर किसी दूसरे स्टेट में PORT करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। अब देखिए यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है ना वो आप यहाँ पे आधार कार्ड पे अपना sim port करवा सकते हैं। इसी के साथ अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो उससे भी आप यहाँ पे अपना sim port रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। एंड यहाँ पे क्या है ना, उसके साथ ही साथ आपको एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी वहाँ पे आपको देना होता है। तो कुछ ऐसा यहाँ पे रहता है। बाकी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों का सवाल ये रहता है ना कि भाई यहाँ पे कितना पैसा लगता है sim port कराने में। देखिए sim port का एक भी रुपया नहीं लगता है, एकदम फ्री में आपका sim port हो जाता है। लेकिन उसमें क्या है ना कि यहाँ पे आपको आ, मतलब जो रिचार्ज उसमें डाला जाता है उस रिचार्ज का पैसा दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे भी एक काफ़ी बढ़िया गुड न्यूज़ निकल के आती है, वो ये है कि भाई कभी कभी क्या होता है ना कि यहाँ पे sim port Offer चलते हैं, जिसमें क्या है कि आपका सिम कार्ड फ्री में भी PORT होता है और उसमें यहाँ पे रिचार्ज भी मिल जाते हैं। तो रिचार्ज जब मिलता है तो यहाँ पे उस सिम का कॉस्ट जो है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे हमने अपने एरिया में sim port वाला ऑफर पता किया था, तो वहाँ पे उन्होंने बताया कि यहाँ पे क्या है कि दो ऑफर है, जैसे यहाँ पे सिम के लिए होता है नया सिम के लिए, वैसे sim port वाला भी ऑफर है। एंड यहाँ पे क्या है कि सौ रुपये आपको देना होगा एंड आपका सिम कार्ड PORT भी हो जाएगा। एंड उसके अंदर आपको दो सौ उनचास रुपये वाला ये जो प्लान है, ये वाला आपको प्लान यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा जब भी आपका नंबर एक्टिव होगा। तो कुछ ऐसा यहाँ पे sim port वाले भी ऑफर चलते रहते हैं एंड ये हर महीने चेंज होता रहता है। तो आप अपने एरिया में यहाँ पे sim port वाला क्या ऑफर चल रहा है वो आप चेक कर लेना और कमेंट सेक्शन में हमें भी बता देना। अब देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों का ये सवाल होता है कि भाई जो सिम कार्ड हम यूज कर रहे हैं वो हमारे नाम पे नहीं है, वो किसी और के नाम पे है और हमको पता भी नहीं है किसके नाम पे है। तो हमें यहाँ पे sim port करवाना है तो क्या हम अपना आईडी लगा के यहाँ पे sim port करवा सकते हैं? देखिए ऐसा है ना कि यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका सिम कार्ड किसके नाम पे है। यही तो PORT का एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट है कि यहाँ पे सिम किसके नाम पे है फ़र्क नहीं पड़ता। आप अपना अभी आईडी लगा दीजिए, उसी आईडी पे यहाँ पे आपका सिम कार्ड PORT हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा लोग इसका यूज इसलिए भी करते हैं कि यहाँ पे उनका सिम कार्ड उनके नाम पे है नहीं, तो यहाँ पे अगर ओनरशिप ट्रांसफ़र करना होता है किसी दूसरे के नाम पे तो यहाँ पे लोग sim port का हेल्प लेते हैं एंड यहाँ पे sim port ईजिली हो जाता है एंड उनके नाम से हो जाता है। बाकी आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके एरिया में BSNL का टू जी, थ्री जी या फिर फोर जी कौन सा नेटवर्क यहाँ पे आ रहा है। बाकी आप कहाँ से हैं वो भी मेंशन कर दीजिएगा, जिससे कमेंट सेक्शन में काफ़ी ज़्यादा लोगों की हेल्प हो जाती है। एंड इस वीडियो को शेयर करने के साथ चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ मैं लाता रहता हूँ। तो मिलता हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ। बाय।